आपकी बहुत सारी परेशानियों को दूर करने के लिए, आपके काम को बहुत ही आसान बनाने के लिए आज मैं आपके साथ बहुत ही useful kitchen tips and tricks share कर रही हूँ। अगर आपको टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। पहली टिप है लाल मिर्च के बारे में। लाल मिर्च का पाउडर हमारे खाने के स्वाद को बहुत ही बढ़ा देता है और इसे हम अपनी ज़्यादातर सभी रेसिपीज़ में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब हम इसे स्टोर करके रखते हैं तो थोड़े ही दिन में ये ख़राब होने लगता है। तो लाल मिर्च के पाउडर को ख़राब होने से बचाने के लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है एक चम्मच सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल और इसे आपको लाल मिर्च में डाल देना है और इसे मिक्स कर देना है। इस तरह सरसों का तेल डालने से ये लाल मिर्च आपकी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी और साथ ही जब आप इस सरसों का तेल डले हुए लाल मिर्च पाउडर का यूज़ अपनी रेसिपी में, अपने अचार में करेंगे तो आपकी जो भी रेसिपी और अचार वगैरह आप बनाएंगे उनकी रंगत भी बहुत ही अच्छी आएगी। तो इस टिप को फॉलो करके आप अपने लाल मिर्च पाउडर को काफ़ी लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं और साथ ही इसकी रंगत को भी बढ़ा सकते हैं। तो अब आप डब्बे का ढक्कन बंद कर दीजिए और इसे आप लंबे समय तक स्टोर कीजिए। अगली टिप है मेरी चावल के बारे में। चावल तो हम सभी अपने घर में बनाते ही हैं, लेकिन कुछ लोगों की शिकायत होती है कि उनके चावल खिले खिले नहीं बनते। तो मैं आज आपको टिप बता रही हूँ जिससे आप अगर कुकर में भी चावल बना रहे हैं तो भी आपके जो चावल हैं एकदम खिले खिले बनेंगे। आप जो भी राइस बना रहे हैं, जीरा राइस या सादा राइस, जिस मेज़रमेंट से आप बनाते हैं उससे बना लीजिए। बस आपको क्या करना है कि जब आप चावल को पकने के लिए रखते हैं तो आपको इसमें आधा से एक चम्मच नींबू का रस डाल देना है और बस कुकर का ढक्कन बंद कर देना है। और अब आपको इसमें एक सीटी लगानी है और दूसरी सीटी आने के समय आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। इस दूसरी सीटी को पूरा नहीं आने देना है और फिर जब प्रेशर ख़त्म हो जाएगा तब आपको इसे ओपन करना है। तो यहाँ पर ये देखिए, एक सीटी मैंने लगा ली थी और दूसरी सीटी जब आने वाली थी गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और जब प्रेशर ख़त्म हो गया तब कुकर को ओपन किया है। और ये देखिए एकदम खिले खिले हमारे ये राइस बनके तैयार हो चुके हैं। तो अगर आप इस तरीके से राइस बनाएंगे तो राइस एकदम खिले खिले बनेंगे। नींबू डालने से राइस एकदम सफ़ेद बनते हैं और एकदम खिले खिले बनते हैं। तो इस टिप को आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। अगली मेरी टिप है सूजी के बारे में। सूजी हमारे kitchen में बहुत ही काम आती है, लेकिन इसे स्टोर करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो सबसे पहले टिप तो ये मैं आपको दूंगी कि सूजी को स्टोर करने के लिए आप इसे किसी भी डब्बे में भरिए और फ्रिज में रखिए, सूजी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अगर आपके फ्रिज में ज़्यादा स्पेस नहीं है तो आप क्या करें, चार पांच लौंग लें और इन्हें सूजी के डब्बे में डाल दें और इस तरीके से सूजी में इन्हें दबा दें। और अब आप सूजी के डब्बे का ढक्कन बंद कर दीजिए और इस डब्बे को अब आपको फ्रिज में रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसे आप बाहर कहीं भी रख सकते हैं। अब ये आपकी सूजी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो ये टिप बहुत ही काम आने वाली है।
अगली मेरी टिप है सब्जी के बारे में। देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि हमसे सब्जी में गलती से ज़्यादा नमक डल जाता है और फिर इस सब्जी को घर में कोई खाना पसंद नहीं करता। तो अगर आपसे भी सूखी सब्जी में नमक गलती से ज़्यादा डल गया है तो आप इस सब्जी को कैसे सही कर सकते हैं, कैसे नमक को बैलेंस कर सकते हैं, ये ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए, ये मैंने सोया चंक्स की सब्जी बनाई है, सूखी सब्जी है जिसमें नमक ज़्यादा हो गया है। तो आपको क्या करना है, एक चम्मच ले लेना है बेसन और इसे रोस्ट कर लेना है। आप चाहें तो घी में भून सकते हैं और आप चाहें तो इसे ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसे ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। ये देखिए, बेसन को मैंने भून लिया है, इसका कलर चेंज हो गया है, इससे अच्छी खुशबू आ रही है। तो बस अब आपको क्या करना है, जिस सब्जी में आपको नमक बैलेंस करना है ना, उस सब्जी को आप गैस पर रखेंगे, गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और ये जो बेसन है आपको इस सब्जी में डाल देना है। अब इस बेसन को आप सब्जी में मिक्स कर दीजिए और इस सब्जी को लगभग दो ढाई मिनट तक आप और पका लीजिए। वैसे तो हमने इस बेसन को भून कर डाला है तो आपको सब्जी को बहुत ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं होगी। बेसन डालने से सब्जी में जो नमक तेज़ था वो बैलेंस हो जाएगा और आपकी सब्जी का टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो सूखी सब्जी में जब भी नमक तेज़ हो जाए तो इस तरीके से थोड़ा बेसन भून कर डाल दें, तो ये टिप बहुत ही काम की है। अगली टिप है लाइट के बारे में, बल्ब के बारे में। देखिए, हमारे kitchen में जो लाइट और बल्ब लगे रहते हैं वो इस तरीके से चिकने हो जाते हैं, गंदे हो जाते हैं और जब ये इस तरीके से चिकने हो जाते हैं तो इनसे प्रॉपर लाइट नहीं आ पाती है। तो इन बल्ब को साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी होता है और इन्हें आप बहुत ही आसानी से कैसे साफ़ कर सकते हैं ये टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए, आपको लेनी है कॉटन बॉल और आपको नेल पेंट रिमूवर या सैनिटाइज़र लेना है। दोनों ही चीज़ें घर में आसानी से मिल जाती हैं। तो मैंने यहाँ पर ये सैनिटाइज़र लिया है और कॉटन बॉल के ऊपर इस तरीके से सैनिटाइज़र आपको लगा लेना है और अब इस कॉटन से आपको ये बल्ब साफ़ करना है। बहुत ही आसानी से ये साफ़ हो जाएगा, इस पर जमी हुई सारी चिकनाई हट जाएगी। बस हल्के हाथों से आपको इस तरह कॉटन से इसे रगड़ना है और ये देखिए, इसके ऊपर जो चिकनाई गंदगी जमी हुई थी वो निकलने लगी है। कितना काला काला सा निकल रहा है ना इसके ऊपर से। अब ये जो कॉटन है गंदी हो चुकी है तो मैं इसे हटा देती हूँ। फिर से थोड़ी सी कॉटन ले ली है और इसके ऊपर सैनिटाइज़र लगाया है और ये बल्ब को मैं साफ़ कर रही हूँ। और ये देखिए, ये जो बल्ब है बहुत ही आसानी से अब क्लीन हो चुका है, एकदम बढ़िया नया बल्ब हो गया है। तो आप भी अपने घर पर इसी तरीके से kitchen के गंदे लाइट बल्ब साफ़ कर सकते हैं। और बस अब आपको साफ़ कॉटन लेनी है और इसे इस तरीके से पोंछ देना है। ये देखिए, लग रहा है ना एकदम न्यू। अगर आपको ये टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। आपको कौन सा टिप अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे अगली वीडियो।